दोस्तों ये credit card saudi arabia में tasheel की तरफ से दिया जाता है, जो काफ़ी अच्छा है। कैशबैक के साथ आपको बहुत सारा बेनिफिट इससे होता है ऑनलाइन शॉपिंग में या फिर मनी ट्रांसफ़र में। तो इस कार्ड को आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं, मैंने अनबॉक्सिंग का वीडियो डाला था, उसमें लोग बहुत कमेंट कर रहे थे कि अप्लाई करने का प्रोसेस बताइए। तो आज इस वीडियो में देखेंगे कि अप्लाई इसको कैसे करना है, लाइव प्रोसेस करके दिखाने वाले हैं। एक एक स्टेप को आपको फॉलो करना होगा, तभी जाके ये कार्ड आपको मिलेगा, अदरवाइज जो है ये कार्ड डिक्लाइन हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, मगर आप जो है एक एक स्टेप देखिए, इसमें बहुत सारा स्टेप है, तो वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट।
जो भी है पाँच से दस मिनट का वीडियो है, इसको कंप्लीट देखिए, तभी आप अप्लाई करने की कोशिश कीजिए, खुद से मत करिए, क्योंकि मेरा भी एक बार डिक्लाइन हो गया था तो फिर हम बाद में अच्छे से समझ के किया। तो ये वीडियो में जो मैं बताने वाला हूँ उसको ध्यान से खाली देखिएगा, ठीक है। थोड़ा शॉर्ट में हम वीडियो बना देते हैं, जो जो मेन पॉइंट है उसको बता देंगे, ज़्यादा वीडियो लंबा कोशिश करने नहीं करेंगे। सबसे पहले क्या करना है, आपको गूगल पे चले जाना है। गूगल पे tasheel लिखकर सर्च करना है, कोई भी ब्राउजर ओपन कर सकते हैं आप। उसके बाद tasheel finance आएगा, इसको क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस खुल के आएगा। यहाँ पर इंग्लिश का ऑप्शन है, चूज़ कर लीजिएगा। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको अकाउंट बनाना होता है, तो अगर आपने अकाउंट बना रखा है तो इकामा नंबर डाल के अकाउंट बना सकते हैं, कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं। पासकोड में जो है फ-, सिक्स डिजिट का एक पासकोड बनाना होता है। तो चलिए इकामा नंबर, तो फिर अब लॉगिन करना है, ठीक है। साइन इन का ऑप्शन आएगा, लॉगिन कर लेना है। लॉगिन में अपना इकामा नंबर और वही पासकोड जो आपने बनाया होगा वो डाल दीजिएगा। उसके बाद जो है यहाँ पर आपके रजिस्टर नंबर पर एक ओ टी पी आया, तो वो स्टेप को फॉलो करके यहाँ पे लॉगिन हो जाना है। देखिए, ठीक है, ये देखिए हमारा सब कुछ हो गया। यहाँ पे साइन इन का ऑप्शन मिल रहा है, साइन इन वाले ऑप्शन पर हम क्लिक कर देंगे। अब आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। आपको क्या करना है, यहीं पर आपको अगर आपका credit card या लोन है तो यहाँ पर शो होगा, नहीं तो नीचे चले जाना है। स्टार्ट न्यू एप्लीकेशन का ऑप्शन मिल जाता है, उस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। अब आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पर तीन ऑप्शंस दिखेंगे, instalment sale, personal finance and credit card. तो credit card वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप का ऑप्शन मिल जाता है, उसको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको tasheel ब्रांच चूज़ करना है। अपने नियर बाई सिटी में देख लेंगे कि tasheel का कहाँ पे ब्रांच है, मतलब एक्स्ट्रा का जो मॉल है ना उसी के अंदर tasheel का ब्रांच रहता है, तो वो चूज़ कर लेंगे। जैसे यहाँ पे मेरे नज़दीक में अलखर्ज है तो हम अलखर्ज का ऑप्शन चूज़ कर लेते हैं, सिलेक्ट कर लेते हैं अलखर्ज सिटी को। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप का ऑप्शन मिल जाता है, उसको क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर आपके सामने आएगा कि आप जो है अपना एड्रेस डालें, यानी नियर बाई सिटी डाल दें ताकि कार्ड डिलीवर में आप, अ, मतलब उन लोगों को आसानी हो। तो यहाँ पे जो भी है, जैसे अलखर्ज हम चूज़ कर लिए, सेंटर, सेंट्रल रहने देंगे। अगर आप रियाद रीजन में हैं तो सेंट्रल यहाँ पे रहेगा। स्ट्रीट का यहाँ पर जो है आप जैसे सिटी चूज़ करेंगे ना तो रीजन खुद आ जाएगा, सेंट्रल या फिर वेस्ट ईस्ट जो भी हो सब आ जाएगा। उसके बाद आप कौन से स्ट्रीट में रहते हैं, आपके स्ट्रीट का नाम क्या है, बिल्डिंग नंबर कितना है, आप जो भी डालेंगे यहाँ पर। उसके बाद जो है यहाँ पर टाइप ऑफ रेसिडेंस कैसा है तो कंपनी प्रोवाइडेड कर देंगे।
नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर कंपनी का नाम चूज़ करना होगा। सबसे पहले कंपनी का नाम डालेंगे यहाँ पर। आप जैसे ही दो तीन वर्ड डालेंगे अपनी कंपनी का तो आपकी कंपनी का नाम नीचे यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद आएगा यहाँ पर कि कंपनी आपका कैसा है तो प्राइवेट कंपनी डाल देंगे। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आएगा कि क्या काम करते हैं अपने कंपनी में तो वो डाल देंगे। उसके बाद आएगा कि कंपनी में कितने साल से हैं तो वो चूज़ कर लेंगे। उसके बाद नीचे आएगा बिजनेस एड्रेस का, तो आप अपने ऑफिस का एड्रेस डाल देंगे कि हेड ऑफिस कहाँ पे है या फिर आप जहाँ पे काम कर रहे हो वहाँ का भी डाल सकते हैं। अब लास्ट में एक ऑप्शन रहेगा आपका बेसिक सैलरी कितना है, तो वो यहाँ पे चूज करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर आपसे एडिशनल इन्फॉर्मेशन मांगा जाएगा कि आप कितना खर्चा करते हैं मंथली का, आपका रेंट क्या है। तो देखिए सब कुछ अगर कंपनी प्रोवाइड कर रहा था सब जीरो जीरो कर दीजिएगा, अपना एक्स्ट्रा में कुछ रख दीजिएगा कि जैसे सौ पचास या दो हज़ार एक हज़ार जो भी आपका खर्चा होता है वो आप यहाँ पे चूज़ कर लेंगे। मिनिमम जो है पाँच सौ छः सौ रख दीजिएगा। देखिए सब मैं जीरो जीरो कर रहा हूँ क्योंकि देखिए ये सारा चीज़ तो कंपनी उठाती है। तो ये जो है इनकम घर और कितना भेजते हैं वो सब यहाँ पे डाल दीजिएगा, ठीक है। तो जैसे अदर मंथली एक्सपेंस में हम यहाँ पे हज़ार रियाल रख देते हैं क्योंकि यहाँ पे हज़ार रुपये। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में क्लिक कर देंगे। उसके बाद आएगा कि आप पॉलिटिकली इन्वॉल्व है तो नो रहने देंगे। उसके बाद नीचे जितना भी टर्म एंड कंडीशन आएगा सबको I agree पे क्लिक कर देना है। जितना भी है I agree पे क्लिक करने के बाद सबमिट एप्लीकेशन का ऑप्शन मिल जाता है, उसको क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद इंतज़ार करना होगा, आपका सबमिट यहाँ पर हो रहा है, यहाँ पर आपका प्रोसेस होगा। यही मेन चीज़ है, आपको यहीं पे बताया जाएगा कि आपको कितना मतलब ऑफर किया जाएगा creditcard का। तो यहाँ पर आपको बैक भी नहीं जाना है, इंतज़ार करना है, जितना भी टाइम लगे आपको इंतज़ार कर लेना है। देखिए यहाँ पे वैलिडेट हो रहा है, सब कुछ जो है वेरीफाई किया जा रहा है, ठीक है। आपके गोसी से आपके सैलरी को वेरीफाई किया जा रहा है। अब आपको दिया जाएगा कि आपको जैसे देख सकते हैं यहाँ पर डियर एम डी Ejaz Ahmad मेरा नाम है, कंग्रेचुलेशन, हमारा जो एप्लीकेशन creditcard के लिए मैंने अप्लाई किया वो अप्रूव्ड हो चुका है। और छियालीस सौ रियाल, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ भी है, छियालीस सौ रियाल जो है मुझे क्रेडिट लिमिट मिली है। तो अगर हम एग्री होंगे तो कंटिन्यू टू नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक कर देंगे, या फिर अगर आपको नहीं चाहिए तो आप यहीं से एग्जिट कर सकते हैं कि इतना लिमिट नहीं है तो छोड़ दीजिए, बाद में अप्लाई कर सकते हैं।
अब तक तो यहाँ पे creditcard की बात हुई कि creditcard कैसे मतलब ऑफर मिलेगा। अब मेन चीज़ है, अभी देखिए यहाँ पर से वीडियो स्किप मत कीजिएगा। अगर वीडियो स्किप किए तो फिर अप्लाई नहीं, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारा कंसेंट देना होता है, बहुत सारा टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करना होता है, ठीक है। तो ये चीज़ को आपको ख्याल रखना होगा। तो आप अगर वीडियो देख लीजिएगा पूरा तभी अप्लाई कीजिए, मैं तो आपको यही रिक्वेस्ट करूंगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे कंटिन्यू टू नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर सबसे पहले आपको जो लिमिट है उसको कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको कार्ड पे क्या नाम चाहिए वो फर्स्ट नेम लास्ट नेम में यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद आपको फुल आउटस्टैंडिंग का यहाँ पर ऑप्शन है कि आप मंथली पेमेंट कितना करना चाहते हैं, जैसे यूज़ किया creditcard को तो वापस कितना करेंगे, तो फुल आउटस्टैंडिंग अमाउंट का ऑप्शन है, उसको क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद एक टर्म एंड कंडीशन नीचे मिलेगा, उसको क्लिक करके कंटिन्यू टू नेक्स्ट स्टेप का ऑप्शन मिल जाता है, उसको क्लिक कर देना है।
अब आपको यहाँ पे इंतज़ार करना है। यहाँ पे देखिए इस तरह का जो है आपका क्रेडिट इन्फॉर्मेशन आ गया। उसके बाद यहाँ पर सप्लीमेंट्री कार्ड बोल रहा है ऐड करने के लिए, हमको नहीं चाहिए, तो कंटिन्यू टू नेक्स्ट स्टेप का ऑप्शन है, उसको क्लिक कर दीजिएगा। अब यहाँ पे कंटिन्यू टू प्रोसेस डिजिटली का ऑप्शन है, उसको क्लिक करके नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आएगा कि आप अपने होम कंट्री में किसी एक को यहाँ पे नाम डालें और उसका मोबाइल नंबर डालें, तो कोई का भी नाम डाल के यहाँ पे मोबाइल नंबर इंडिया का कोई भी एक डाल दीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट पर आपको करना होगा क्लिक। अब यहाँ पर आप अबसेर वाले मोबाइल नंबर पे एक कोड आएगा, देखिए जैसा कोड आ चुका है, उसको यहाँ पर डालना है, डाल के नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम कोड डाला, उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप का ऑप्शन है, उसको क्लिक कर दिया। अब आपका जो है एप्लीकेशन सबमिट हो चुका है, ठीक है। देखिए creditcard का एप्लीकेशन यहाँ पे है, उसको क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको कुछ कंसेंट देना है, जैसे यहाँ पर नफ़त जो है, नफ़त वेरिफिकेशन करना सबसे पहले, तो 75 यहाँ पर लिखा हुआ, नफ़त एप्लीकेशन ओपन करना है जाके, नफ़त एप्लीकेशन को यहाँ पर कंसेंट देना है। वहाँ पर भी जैसा प्रोसेस होता है नफ़त एप्लीकेशन का आपको तो पता होगा, तो वो चीज़ यहाँ पे कर देना। जो नंबर यहाँ दिखेगा वही नंबर वहाँ पर दिखेगा। उसके बाद आपको पासकोड डालना है उसका, उसके बाद जो है आप यानी सेल्फी डालना है, तो आपका वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। इतना कुछ होने के बाद आपका एप्लीकेशन अंडर प्रोसेस हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो है आपको क्या करना है, इंतज़ार करना है कॉल का। आपको एक कॉल आएगा, उस कॉल में आपसे आपका इकामा नंबर पूछा जाएगा, मोबाइल नंबर पूछा जाएगा, आप वो वेरिफिकेशन करेंगे, तब जाके यहाँ पर आगे का प्रोसीजर होगा, आगे का प्रोसीड होगा। अभी यहाँ पर अंडर प्रोसेसिंग दिखा रहा, ठीक है। तो अब आपको कॉल जो आएगा उसको रिसीव करिएगा, उसके बाद ही यहाँ पर फिर दिखाएगा कि नेक्स्ट स्टेप पे आप फॉलो करें। जब कॉल उला जाएगा उसके आधा घंटा बाद जो है आप यहाँ पे आइएगा तो आपको यहाँ पर पेंडिंग वेरिफिकेशन लिखाएगा, तो पेंडिंग वेरिफिकेशन पे क्लिक करके यहाँ पर आगे का प्रोसेस करिएगा। कॉल आने के आधा घंटा बाद मैं यहाँ पे देख रहा हूँ तो यहाँ पर पेंडिंग लिखा रहा है, उसको क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है डिजिटली तौर पे आपको सब कुछ एक्सेप्ट करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर लोडिंग लेगा, आपको इंतज़ार करके खुलने देना। यहाँ पर कुछ डॉक्यूमेंट्स खुल के आएगा यहाँ पर आपका, जैसे देखिए यहाँ पर कुछ डॉक्यूमेंट्स के documents review and digital signature, ठीक है, इस तरह का आएगा। चार पांच कंडीशन रहेगा नीचे, जैसे रहेगा यहाँ पर request and promissory to buy, मुरब्बा कॉन्ट्रैक्ट, प्रोमिसरी नोट्स, ये सब चीज़ें रहेगी। जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, सबको एक्सेप्ट करिएगा तो एक डॉक्यूमेंट्स खुलेगा, उसके बाद क्लोज करिएगा तो वो अपने आप टिक लग जाएगा, ठीक है। उसके बाद लास्ट में एक टर्म एंड कंडीशन रहेगा, उसको एक्सेप्ट करना है। तो जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पर मैंने चारों को ओपन किया, चारों टिक लग गया। अब नीचे का टर्म एंड कंडीशन उसको एक्सेप्ट किया, नेक्स्ट पर क्लिक किया, फिर से पासकोड मांगेगा आपसे, जो आपने पासकोड बनाया है इसका सिक्स डिजिट का वो डालेगा। वो डालने के बाद जो है यहाँ पर नीचे आपको एक टर्म एंड कंडीशन मिलेगा, उसको एक्सेप्ट करिएगा। साइन डॉक्यूमेंट्स इलेक्ट्रॉनिक का ऑप्शन मिल जाएगा, उसको क्लिक करिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। अब ये सबसे मेन चीज़ है प्रोमिसरी नोट्स, यानी कोर्ट का एग्रीमेंट बन रहा है आपका, इंडिया में जैसे एफिडेविट बोलते हैं ना, वही बन रहा है आपका, ठीक है। तो इसको आपको क्रिएट इलेक्ट्रॉनिक प्रोमिसरी नोट का ऑप्शन मिल रहा है, उस पर क्लिक करिएगा।
उसके बाद जो है यहाँ पर आपको देखिए बता रहा है कि अगर हमको छियालीस सौ मिला है तो अगर आप गलती से पेमेंट नहीं किए तो इकहत्तर सौ पे करना होगा। तो नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको नफ़त नफ़त एक अलग चीज़ है, नफ़ित एक अलग चीज़। नफ़ित यहाँ कोट वाला देखिए एक मैसेज आएगा, उस मैसेज को ओपन करना है नफ़ित वाला, उस पर एक लिंक होगा, उस लिंक को क्लिक करना है। लिंक को क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको देखिए यहाँ पर पहले इंग्लिश में बदल लेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या आ रहा है ऑप्शन, सबसे पहले इंग्लिश करेंगे, उसके बाद अप्रूव्ड का ऑप्शन आएगा, ठीक है। तो अप्रूव्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करिएगा तो यहाँ पर यस नो का ऑप्शन आएगा। देखिए यहाँ पे अप्रूव्ड वाला ऑप्शन है, उसको क्लिक करेंगे, यस नो का ऑप्शन आ रहा है, यस कर देंगे। उसके बाद आपको इंतज़ार करना है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पर फिर से नफ़त एप्लीकेशन का वेरिफिकेशन मांगेगा। यहाँ पर जैसे कोड एक आएगा उसको क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए एक बार रिफ्रेश कर लीजिएगा, या फिर आप नफ़त एप्लीकेशन में जाके यहाँ पे 98 लिखा हुआ उसका पासकोड डाल के इसको अप्रूव्ड कर देना है। फिर से आपको ब्राउज़र में जाना है तो इस तरह का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे अरबी में ग्रीन वाला नाम जो लिखा हुआ ग्रीन में उसको क्लिक कर देना है, तो आपका यहाँ पर प्रोमिसरी नोट्स जो है क्लियर हो जाएगा। उसके बाद आपको इससे बाहर निकल जाना है, फिर से आपको tasheel में लॉगिन करना है थोड़ी देर बाद। उसके बाद जो है आधा एक घंटा बाद जो है यहाँ पर अगर आप कार्ड पे यहाँ पर देखिए राइट साइड में थ्री लाइन दिखेगा, उस पर क्लिक करके कार्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करिएगा तो आपका कार्ड जो है जनरेट होया हुआ रहेगा यहाँ पे, क्योंकि अगर अप्रूव्ड हो जाता है तो। उसके बाद आप यहाँ पर पिन उन बना सकते हैं आसानी से, कोई बहुत बड़ी चीज़ यहाँ पे नहीं है, पिन उन बनाना तो आसानी है।